डेमो क्लास मैं मान के चल रहा हूँ कि आपने डेमो क्लास कर लिया है, ठीक है, आपने डेमो क्लास कर लिया है और डेमो क्लास में सारी ही चीज़ों को बताया गया था, हम फिर से रिपीट करेंगे, ठीक है, लेकिन उस डेंसिटी से हम लोग रिपीट नहीं करेंगे चीज़ों को, ठीक है। ठीक है, तो बेंच के बारे में हम यहाँ, यहाँ पर थोड़ा हम देखते हैं, ठीक है, बेंच के बारे में देखते हैं। और एक टर्म यूज होता है स्लोप एंगल, ठीक है, बेंच स्लोप एंगल, ठीक है, बेंच स्लोप एंगल टर्म यूज होता है, वो क्या है देखते हैं हमसे। बे-, बेंच स्लोप एंगल कोई बड़ा, अ, कोई बड़ा बात नहीं इसमें। इसमें नॉर्मल से जिस एंगल पे हमारी बेंच स्लोप है उसे ही बेंच स्लोप कर देंगे। उसमें हमें सिर्फ एक बेंच को देखना होता है, ठीक है, उसमें सिर्फ एक बेंच को देखना है। ये जो बेंच हो गई मान लीजिए ऐसे करके इतनी स्लोप है, तो इसका जो एंगल होगा एक बेंच का देखना, बस इसका जो एंगल थीटा होगा ये हमारा हो जाएगा बेंच स्लोप एंगल, ठीक है। ये जो हमारी बेंच होगी इस, ये जिस तरह से ये इतना तक स्लोप है, मान लीजिए यहीं तक जो इसी को लेते हैं, जितना ये दिखाया गया दर्शाया गया इतना का ही लेते हैं, ये जितना एंगल पर इंक्लाइंड है स्लोप्ड है उसे हम बोल देंगे, जो एंगल रहेगा उसे हम बोल देंगे बेंच स्लोप, ठीक है। तीन, अ, तीन तरह के स्लोप्स यूज होते हैं। First of all bench slope हो गया, ठीक है, इसके बारे में डिफिनेशंस भी आपको मिल जाएगी, ये पहले आप समझ लीजिए। बेंच स्लोप हो गया यहाँ पे। उसके बाद एक होता है ओवरऑल स्लोप, ठीक है। ओवरऑल स्लोप क्या होता है, सपोज कीजिए कि आपका वर्किंग यहाँ पर चल रहा है, ठीक है, ये आपका डीपेस्ट पॉइंट है, माइंस का डीपेस्ट पॉइंट है, मान लीजिए साठ मीटर है, माइंस का डीपेस्ट पॉइंट है, ठीक है, यहाँ पर आपका वर्किंग चल रहा है। सरफेस कहाँ है आपका, सरफेस आपका यहाँ है, ठीक है, दिस इज योर सरफेस। अब सरफेस का हम फर्स्ट, अ, मतलब क्रेस्ट को देखेंगे, यहाँ देखिए ये जो है क्रेस्ट, ये क्रेस्ट को देखते हैं, क्रेस्ट है। अब यहाँ से इमेजिनरी लाइन जो ड्रॉन होगी, जो कि जहाँ पर हमारा वर्किंग अभी चल रहा है प्रेजेंटली, जहाँ हमारा वर्किंग चल रहा है, तो हमारा वर्किंग कहाँ चल रहा है, हमारा वर्किंग यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। ये, ये हमारा सरफेस है, ये क्रेस्ट है हमारा, और जहाँ पर हमारा वर्किंग चल रहा है, ठीक है, तो हम माने थे कहाँ, यहाँ पर हमारा वर्किंग चल रहा है, तो यहाँ पर वर्किंग चल रहा है, तो यहाँ का जो बेंच है, ये वाला बेंच, ठीक है, तो इसको जो लाइन जो मीट करवाएगी क्रेस्ट से, ठीक है, क्रेस्ट से जो उसका केशव शर्मा, ठीक, क्रेस्ट से जो कि toe, toe of the bench को मीट करेगी, ठीक है, यहाँ पे आके, और ये जो एंगल बनाएगी इसे हम बोलेंगे ओवरऑल स्लोप, ठीक है। तो प्रेजेंटली जहाँ हमारा माइंस में काम चल रहा है, ठीक है, प्रेजेंटली जहाँ पर माइंस में हमारा काम चल रहा है, और अगर सरफेस से, सरफेस बेंच का क्रेस्ट से उसे हम मीट करवाते हैं, इमेजिनरी लाइन जो हमारी ड्रॉन होगी उसे हम बोलेंगे ओवरऑल स्लोप, ठीक है, ओवरऑल स्लोप।
ओवरऑल स्लोप होगी, ठीक है। तो ये, ये, ये क्या थी, यहाँ जहाँ पर हमारा प्रेजेंट में काम चल रहा है वहाँ से फ-, जो हमारा फर्स्ट बेंच है उसका क्रेस्ट और बॉटम ऑफ द बेंच का टो जो मीट करेगी उस लाइन को, उसे हम लोग बोलते हैं ओवरऑल स्लोप, ठीक है। तो हमने यहाँ से समझा bench slope angle, overall slope angle. Last हमारा बचता है अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल, ठीक है, ultimate, ultimate slope angle, ultimate pit slope angle या अल्टीमेट स्लोप, ठीक है, अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल। हम इसे देखते हैं क्या होता है, ये भी आप देख लीजिए, फिर आपको इसको आपको रियलिस्टिक डायग्राम में भी दिखाया जाएगा। और ये, ये, इन सब, इन सब डिफिनीशंस पर क्वेश्चंस भी है, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है कि कहाँ से नोट्स बनाना है, क्या करना है, नहीं करना है, ठीक है। तो हमने समझा बेंच स्लोप एंगल समझ लिया हमने फर्स्ट ऑफ ऑल कि वो एक बेंच को, एक बेंच का जो वो स्लाइड मतलब स्लोप जो होता है उसे हम बेंच स्लोप बोलते हैं। प्रेजेंटली जहाँ वर्किंग हो रहा है सरफेस से क्रेस्ट को और उसका toe, toe of the bench को मिलाते हैं तो वो हो जाता है हमारा ओवरऑल स्लोप एंगल। अब हम समझने वाले हैं कि अल्टीमेट, अ, पिट स्लोप एंगल क्या होता है। अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल क्या होता है, जब हमारी माइंस खत्म होने की कगार पे है, ठीक है, खत्म होने की कगार पे है, खत्म होने वाली है एकदम समझिए लास्ट स्टेज, तो उस समय क्या होता है, <clears throat> ये जो बेंचेस है हमारी, ये जो इतनी चौड़ी चौड़ी बेंचेस है, यहाँ से लेके ये, ये वाली बेंचेस ऐसी ऐसी जो बेंचेस हैं, ये क्या होती है, in order to extract the ore, कोयला निकालना है या फिर ओर हमको, अ, निकालना है हमें, तो हम क्या करेंगे, इतना इतना बेंच अगर हम छोड़ेंगे तो क्या होगा कि इन सब के नीचे हमारा जो ओर होगा वो छूट जाएगा, ठीक है। ये इन सब के नीचे तो ओर है हमारा, हम जो हमारा ओर है समझिए यहाँ पर को, अ, कोल है, एज फॉर एग्जाम्पल कोयला ले लेते हैं, ठीक है, इन सब के नीचे कोयला है, इधर भी, इधर भी कोयला है, तो इधर का यहाँ तक कोयला निकालते निकालते हम आ गए। अब हम इतना बड़ा बड़ा बेंचेस को छोड़ेंगे तो इन ये, तो ये सारा ही कोल हमा-, हमारा जो नीचे वाला है वो छूट जाएगा, ठीक है, इन स-, जिस ये जो सारा कोल है वो नीचे वाला हमारा छूट जाएगा। तो उस समय हम क्या करते हैं कि जितना हो सके बेंचेस को छोटा करते हैं, ठीक है, ये जो, ये जो हमारी बेंचेस है इसे हम छोटा कर देते हैं, ये इतना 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 छोटा कर दिए, फिर इसको इतना ले लिए, फिर इसको इतना ले लिए, कितने कितनी सारी बेंचेस हैं हमारी, 1 2 3, ठीक है, तो इसे हम 1 2 3 इतना हम कर दिए, ठीक है। तो अब यहाँ तक अगर हम कर दिए तो क्या होता है, यहाँ तक का कोल हमारे लिए विजिबल हो गया, एक्सपोज्ड हो गया, और इतना कोल हमने निकाल लिया, काफी वाइड एरिया होती है ये, ठीक है। तो ये हमारा बेनिफिट हो गया यहाँ। अगर हम यहाँ से कोयला नहीं निकालते तो क्या होता, वो कोयला ब्लॉक हो जाता, ब्लॉक हो जाता मतलब क्या हुआ, मेरा पैसा ब्लॉक हो गया, मनी, मनी हमारा ब्लॉक हो गया। तो कोई भी, कोई भी कंडीशन में आदमी किस लिए काम करता है, ताकि हमारा कोल अच्छा तरीके से मिले और इन रिटर्न मनी को हम वहाँ से बना पाए, ठीक है। कंपनी का मकसद यही होता है कि कोयला ज़्यादा से ज़्यादा हम निकाल पाएँ और सुरक्षित अंदाज में।
तो जब लास्ट स्टेज जब माइंस की आ जाती है तो हम क्या करते हैं कि बेंचेस को छोटा-छोटा करते हुए हम जितना हो सकता है, जैसे कि एग्जांपल हमने लिया था कोल, तो कोल हम वहाँ से निकाल लेते हैं, ठीक है। तो जब कोल हम निकाल लेते हैं तो बेंचेस वहाँ छोटा-छोटा कर देते हैं। तो जो बेंचेस छोटा कर देते हैं उसी को हम बोलते हैं कैच बेंच, ठीक है। वो नियरली कितनी, कितनी होती है, वो हाइट की thirty to thirty five percent होती है, ठीक है। स्टार्टिंग में तो हम जो रेगुलेशंस वगैरह हैं, जो हमारे रेगुलेशंस में दिया गया है उसे हम ही हम फॉलो करते हैं, ठीक है। जितना होना चाहिए हाइट के अनुसार कितना बेंच होना चाहिए वो हम फॉलो करते हैं। लेकिन जैसे ही जब लास्ट स्टेज आती है तो हम क्या करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट ऑफ कोल या ओर को लेने के चक्कर में हम क्या करते हैं, उसको बेंच को छोटा कर देते हैं, ठीक है। जिस तरह से हम क्या करते हैं पैनल का केस में जब डिपिलरिंग करते हैं, डिपिलरिंग करते हैं तो क्या लिखा गया रेगुलेशंस में कि judiciously pillars ribs are being extracted, कि जुडिशियसली हम क्या करते हैं, जो हमारा रिब छोड़ते हैं हम उसे हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं जितना हो सकता है, छोटा छोटा पिलर मतलब पिलर जो हमारा होता है रिब के शकल में, तो उसे हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो उसी तरह यहाँ भी है कि जितना हो सके जो कि हमारा बेंच स्लोप फेलियर ना हो जाए, तो उसको ध्यान में रखते हुए हम क्या करते हैं कि कोल को या ओर को ले लेते हैं वहाँ से, ताकि हमारा जो कोल ज़्यादा से ज़्यादा ब्लॉक ना हो और ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट ऑफ कोल हम ले सके, ताकि हमारा मनी वहाँ पर फंसा हुआ ना रहे, ठीक है। Always remember blockage of coal या ore is the blockage of money, ठीक है। तो इसे हम ज़्यादा ब्लॉक करके नहीं रखते हैं और हम ज़्यादा से ज़्यादा कोल या ओर निकालने की कोशिश करते हैं। उस, उस केस में क्या होता है कि हमारा जो बेंच होता है, बेंच का जो विड्थ होता है वो छोटा-छोटा हो जाता है। लगभग कितना हमने बोला आपको, thirty five to thirty thirty to thirty five percent, ठीक है, thirty to thirty five percent हो जाता है हमारा बेंच का width with respect to height, ठीक है। तो ये हमने समझा सिर्फ ओवर अल्टीमेट स्लोप के बारे में, और उसका हमने उस, अब, अब उसके बारे में देखते हैं उसका डेफिनेशन क्या है, ठीक है। क्या है कि ये मान लीजिए ये हमारा last point of the mine का चल रहा है, ठीक है, ये लास्ट पॉइंट है, इसके बाद और इधर कुछ नहीं है, कोल नहीं है या फिर कुछ नहीं है, तो हम इसके बाद चलाने वाले नहीं है, यही हमारा लास्ट स्टेज होगा, यही मेरा, यही, यही हमारा लास्ट बेंच होगा, ठीक है। ये हमारा जब लास्ट बेंच होगा तो अब हम क्या करते हैं कि ये, ये देखिए, ये जो हमारी बेंच है, ये बेंच मानते हैं हम उसको, उसका आगे नहीं मानते, इसको मानते हैं बेंच, ठीक है। ये बेंच हुई हमारी, यहाँ से ये हुई, ये यहाँ से, ये यहाँ से, ठीक है। तो फाइनल बेंच हम मान रहे हैं इसको, ठीक है, फाइनल बेंच हम इसको मान रहे हैं, ठीक है। तो फाइनल बेंच हम जब इसको माने तो हम ओवरऑल स्लोप का क्या डिफाइन किए थे कि क्रेस्ट से जो टो को मिलाता है, प्रेजेंटली जहाँ पर चल रही थी तो वो ओवरऑल पीट स्लोप एंगल हो गई। अब यहाँ पर सिमिलरली हम क्या करेंगे, क्रेस्ट को इसका टो से मिला देंगे, ये फाइनल बेंच है हमारी, ठीक है। तो फाइनल बेंच की टो से जब मिलेगी तो अल्टीमेट SLOPE के बारे में हम डिस्कशन कर रहे थे, तो अल्टीमेट SLOPE हमारा क्या था कि जो हमारा फर्स्ट बेंच रहेगा, ठीक है, वो इमेजिनरी लाइन जब हमारी ड्रॉ होगी और वो टो ऑफ द बेंच रहेगी लास्ट बेंच की, जब वो मिलेगी जाके तो हॉरिजॉन्टल से जो एंगल बनाती है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल से जो एंगल बनाती है उसे हम बोलते हैं अल्टीमेट SLOPE। इसे हम क्लियर करके फिर से एक बार ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है, फिर से ड्रॉ करते हैं हम इसको एक बार। ये जो हमारी ये, ये, इसे, ये जो बेंच थी इसे हमने माना था, ठीक है, इसे हमने माना था कि लास्ट बेंच है हमारी, ठीक है, लास्ट बेंच है हमारी। और जो हमारी फर्स्ट बेंच से फर्स्ट ये क्रेस्ट है, क्रेस्ट और टो, टो आपको बताया नहीं, ये यहाँ, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है क्रेस्ट, ठीक है, ये टॉप पोर्शन वाली क्रेस्ट बोलते हैं और जो बॉटम पोर्शन वाली को हम टो बोलते हैं, ठीक है, क्रेस्ट और टो को क्लियर हो गया। तो जो टॉप बेंच की क्रेस्ट लेते हैं हम, ठीक है, क्रेस्ट से ज्वाइन होती है लाइन और ये कहाँ जाती है, टो के पास जाती है, ठीक है, ये top bench of crest and the bottom bench की टो को जो मिलाते हैं और उससे जो एंगल फॉर्म होती है विथ हॉरिजॉन्टल, ठीक है, विथ हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल के साथ जो एंगल फॉर्म होती है उसे हम बोलते हैं अल्टीमेट SLOPE। जाहिर सी बात है कि ये जो बेंच है ये लास्ट बेंच है, ठीक है, बॉटम मोस्ट बेंच, इसे हम बोलते हैं बॉटम मोस्ट बेंच, ठीक है, बॉटम मोस्ट बेंच नीचे, नीचे की बेंच है ये, बॉटम मोस्ट बेंच है ये, बॉटम मोस्ट बेंच, ठीक है। तो बॉटम मोस्ट बेंच से और जो फर्स्ट बेंच होती है हमारी उसकी, उसकी क्रेस्ट और बॉटम मोस्ट बेंच की टो से जो इमेजिनरी लाइन जो ड्रॉन की जाती है और उससे जो एंगल बनता है हॉरिजॉन्टल के साथ उसे हम बोलते हैं अल्टीमेट पीट SLOPE एंगल, ठीक है, अल्टीमेट पीट SLOPE एंगल। चलिए ये, ये हमने जान लिया अच्छी तरीके से और इसके कुछ स्लाइड्स भी देखते हैं और, और भी कंसेप्ट क्लियर हो जाए। नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। हम्म, ये देखिए अल्टीमेट पीट SLOPE एंगल, ठीक है, ये हमारा है ultimate peat SLOPE angle. Screen को एडजस्ट करता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पर आपको साफ-साफ दिख रहा होगा ये जो बेंचेस हैं ये छोटी-छोटी विड्थ की बेंचेस हैं, इसे हम कैच बेंच बोलते हैं, जो स्टार्टिंग ऑफ द स्लाइड से आपको बताया गया था, catch, C A T C H, C A T C H, catch bench, B E N C H, ठीक है, बेंच, कैच बेंच बोलते हैं हम इसे, ठीक है, कैच बेंच बोलते हैं इसे हम। ये हमारी जो हाइट होती है उसकी कितनी होती है, thirty two thirty five percent ही सिर्फ होती है कैच बेंचेस, ठीक है। और यहाँ भी आपको साफ-साफ दिख रहा होगा ये जो क्रेस्ट है, क्रेस्ट से जो लाइन ड्रॉन है, क्रेस्ट से जो लाइन ड्रॉन है टो के पास, ठीक है, टो के पास है, दिख भी रही होगी आपको यहाँ लाइन। तो जैसा कि हमने आपको बताया था कि अल्टीमेट पीट SLOPE एंगल हम उसे कहते हैं जो कि फर्स्ट बेंच के क्रेस्ट से, C R E S T crest, से जो बॉटम बेंच की टो को ज्वाइन होती है इमेजिनरी लाइन, वो हॉरिजॉन्टल से जो एंगल बनाती है, यहाँ पर कितनी है अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल यहाँ पर दिखाई गई, यहाँ पर 80 डिग्री है, ठीक है, ये 80 डिग्री, ये वर्टिकल वॉल टाइप से होती है। यह, यह इसका हम आपको रियलिस्टिक डायग्राम दिखाएँगे, ठीक है। तो अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल हमारे यहाँ कितनी हो गई, 80 डिग्रीज हो गई, 80 डिग्रीज यहाँ हमारी अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल्स हो गई। तो तीनों ही एंगल आपको क्लियर हो चुके हैं, स्लोप एंगल, ठीक है, overall slope angle, slope angle बोल रहा हूँ, bench slope angle, overall, overall slope angle and next ultimate pit slope angle. इससे हम रियल, रियलिस्टिक में देखते हैं थोड़ा सा। कैच बेंच भी क्लियर हो गई होंगी। कैच बेंच कितनी होती है, लगभग thirty to thirty five percent, ठीक है। वो डिपेंड करती है जियोलॉजी के ऊपर कि, कि जो हमारा स्ट्राटा वहाँ जो मौजूद है वो कैसा है, जियोलॉजिकल डिस्टर्ब तो नहीं है, किस तरह का स्ट्राटाज है, वो water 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 bearing nature की तो नहीं है। बहुत सारे फीचर्स होते हैं, हम लोग उसे उस पर स्टडी ऑन करके हमें, हम देखते हैं कि इसका विड्थ कितना रखा जा सकता है, ठीक है। तो ऐसा कोई थंब रूल नहीं है कि thirty to thirty five percent ही होगी, ठीक है। वहाँ पर उसका देखा जाएगा thirty to thirty five percent बोला जाता है कि हाइट का thirty to thirty five percent होता है, लेकिन अगर स्ट्राटा कुछ ज़्यादा ही डिस्टर्ब है तो उसे उस केस में हम विड्थ को बढ़ा के रखेंगे तो उस केस में ज़्यादा होगी। तो हर चीज़ों को देखते हुए चलना है आपको। ये, ये सारी ही स्टडी होती है जियोलॉजिकल, जियोलॉजिकल स्टडीज़ के ऊपर बेस्ड होती है, ठीक है। जो, जो भी स्ट्राटा है, सैंडस्टोन है, सेल है या फिर स्लेट है, जो कुछ भी है, तो उस, उस हिसाब से जो भी स्ट्राटा रहता है उस हिसाब से हम मैनेज करके चलते हैं। रियलिस्टिक डायग्राम के बारे में आपको बोला था, देखता हूँ कहीं मिल जाए, ठीक है, समझिएगा, सिर्फ चीज़ों को समझते हुए चलिएगा, समझ में आएगा। इसे हम मान लेते हैं सरफेस, ठीक है, इसे हम सर, सरफेस हम मान लेते हैं क्योंकि ऊपर की इमेज क्लियर नहीं है, तो इसे ही सरफेस हम मान लेते हैं, ठीक, सरफेस। अब यहाँ से हम काउंट कर लेते हैं, बेंच का काउंट कर लेते हैं, हाँ, ठीक है। तो ये हमारी क्रेस्ट हो गई। हमारी टो कहाँ है, टो को कौन सा बेंच को टो मान लेते हैं हम, ये लास्ट बेंच को मानते हैं, इसे हम जो हमें दिख रही है विजिबल हो रही है उसे ही मानेंगे सिर्फ, ठीक है। तो इसे हम मानते हैं लास्ट, लास्ट वर्किंग हमारी यहाँ तक है। तो ये हमारी टो, ये हमारी क्रेस्ट हो गई बेंच की, और टो हमारी ये हो गई, ठीक है। अब ये, अब, अब ये जो एंगल फॉर्म होगी हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है, ये जो एंगल फॉर्म होगी हॉरिजॉन्टल के साथ जो फॉर्म होगी, यहाँ तो वर्टिकली दिख ही रही है यहाँ से, लेकिन ये जो एंगल फॉर्म होगी हॉरिजॉन्टल के साथ, जो भी एंगल बनाएगी हॉरिजॉन्टल के साथ, जो भी एंगल, यहाँ तो 90 डिग्री तक दिख रही है, यहाँ पर उतना क्लियर नहीं हो रहा, लेकिन आप समझिए यहाँ से कि ये जो एंगल फॉर्म और ये जो एंगल बनाई जाएगी, ये जो क्रेस्ट है, ठीक है, क्रेस्ट और इसके साथ जो एंगल बनाई जाएगी उसे ही हम बोलेंगे अल्टीमेट पीट स्लोप एंगल। अगर ये हमारी स्टार्टिंग ऑफ द माइंस है, ठीक है, ये हमारी स्टार्टिंग है माइंस की और ये हमारी एंडिंग है माइंस की, ठीक है, ये, ये जो बेंच है, ये जो बॉटम, बॉटम बेंच है, ये इसे हम बॉटम बेंच के लिए अगर हम मानते हैं तो अगर जो हमारा क्रेस्ट को और जो हमारा टो ऑफ द बेंच को मिलाता है तो उसे हम अल्टीमेट स्लोप बोलते हैं, ठीक है, ultimate pit slope angle, ultimate pit slope angle बोलेंगे हम इसे, थीटा जो ये हॉरिजॉन्टल के साथ साथ ये बनाएगी। और ये आपको, ये आपको दिख भी रहा है, ये अल्टीमेट ही है, ये जो दिख रहा है यहाँ पे कैच, कैच बेंचेस के फॉर्म में ही है, ये बाउंड्री के पास ही है, माइन बाउंड्री के पास ही है ये, इसीलिए छोटी-छोटी बेंचेस बनाई गई है, इसे हम कैच बेंचेस भी बोलते हैं, क्योंकि ये हमारी स्टेचुटरी से मैच, मैच नहीं करेगी, कभी भी नहीं करेगी, क्योंकि इसका हाइट देखिए कितना है, हाइट आपको दिख के भी पता चल रहा होगा, इसका जो हाइट है उतना हमारा बेंच भी नहीं है, ठीक है, उतना हमारा बेंच भी नहीं है। और हमारा रेगुल-, रेगुलेशन क्या कहता है कि <clears throat> ये जो हमारा हाइट ऑफ द बेंच होगा वो विड्थ से कभी भी कम हो ही नहीं सकता, ठीक है, कि-, किसी भी केस में, चाहे वो manual, manual open cast mines हो, चाहे वो मैकेनाइज्ड ओपन कास्ट माइंस हो, इन एनी केस, कोई भी केस में height of the bench should never be, width of the bench should never be less than the height. Please repeat overall slope angle, overall slope angle, ठीक है, दिखा, <clears throat> दिखा देते हैं इसे हम, ओवरऑल स्लोप एंगल। तो कंसिडर कीजिए आप कि जो हमारा माइंस है, ये हमारा, कंसिडर कराते कराते आप परेशान हो जाइएगा, आपको टॉप से दिखाते हैं, हम्म, टॉप से देखिए, ठीक है, टॉप से हम कौन सा बेंच को, ये, ये वाला हमारा बेंच है, ठीक है, इसे हम मानते हैं बेंच, ठीक है, ये हमारा, ये हमारा जो बेंच है, और सरफेस यहीं से, यहीं से मान लेते हैं कि ये, ये हमारा सरफेस हो जाए, जो टॉप बेंच हमारा ये वाला बेंच है हमारा, ठीक है, तो ये हम टॉप मोस्ट बेंच को मानते हैं, समझते हुए चलिएगा ओवरऑल स्लोप एंगल को। ये हमारा टॉप मोस्ट बेंच है और हमारा काम कहाँ पे भी चल रहा है, सपोज कीजिए हमारा काम यहाँ पर, यहाँ पर चल रहा है, ठीक है, यहाँ पर हमारा काम चल रहा है, तो जो इसकी टो होगी, यहाँ के जो क्रेस्ट होगा, ये हमारी, ज़ाहिर सी बात है ये हमारी क्रेस्ट होगी, ठीक है, ये क्रेस्ट है और ये हमारी टो है। ये जो एंगल फॉर्म होगा हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है, ये जो एंगल फॉर्म होगा हॉरिजॉन्टल के साथ, ये हमारा होगा ओवरऑल स्लोप। ओवरऑल स्लोप में क्या मीन्स कंडीशन क्या है उसमें कि जहाँ हमारी प्रेजेंटली वर्किंग चल रही है, ठीक है, ये हमारी प्रेजेंट वर्किंग है, अभी ये हमारी लास्ट नहीं है, ठीक है ना, अगर लास्ट होती तो ये हमारी हो जाती अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल, लेकिन अगर ये हमारी प्रेजेंट है, अगर हम यहीं पर अभी काम चल रहे हैं, काम ऊपर से करते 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 चार पाँच, पाँच साल लगा हमें यहाँ पर पहुँचने में, ठीक है, फाइव ईयर्स, तो currently we are working on this bench, ठीक है, हम इस बेंच के ऊपर में काम कर रहे हैं, तो इस बेंच का जो, अ, स्लोप होगा, ठीक है, इस बेंच का जो टो से जो हम मिलाएँगे क्रेस्ट को top most of the bench से, तो उससे जो इमेजिनरी लाइन ड्रॉन होगी उसे हम बोलेंगे ओवरऑल स्लोप एंगल, ठीक है, ओवरऑल स्लोप एंगल, ये आपको क्वेश्चंस के फॉर्म में बताई जाएगी, ठीक है, overall slope angle, overall slope angle, ठीक है। तो बेंच एंगल भी क्लियर है आपको, ओवरऑल स्लोप एंगल भी क्लियर है आपको, और अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल भी क्लियर है। ये और क्लियरिटी डेवलप हो जाएगी और क्वेश्चंस के माध्यम से इसे हम देखेंगे। ठीक है, तो तीनों को ही ले लिया हमने। आज का जो टॉपिक सोच कर सोच कर रखे थे वो है कि BOX-CUT को पढ़ाना। ठीक है, डेमो क्लास में तो फील आपको आ ही गई होगी ओपन कास्ट माइंस की। अब किस, हाँ यहाँ पे देखिए, ये वाली फिगर में ढूंढ रहा था, ये देखिए, ये ओरिजिनल फिगर है हमारी माइंस की। ठीक है, ये देखिए, ये आपको टोटल वर्टिकल वॉल टाइप से दिख रहा होगा। ठीक है, ये आपको टोटल वर्टिकल वॉल टाइप से दिख रहा है। ये हमारी बाउंड्री है, ठीक है, ये हमारी बाउंड्री रीच कर गई है। तो जब बाउंड्री हमारी रीच कर गई है तो कोई मकसद नहीं बनता उसका बेंच को छोड़ छोड़ के रखने का। जितना जितना नेसेसरी है ताकि ये सस्टेन कर जाए, ये कोलैप्स ना करे, हमारा स्लोप फेल ना करे, उतना नेसेसरी हम विड्थ छोड़ देते हैं और जितना हो सके कोयला हम वहाँ से निकाल लेते हैं। ये कोल माइंस की बेंच, ये कोल माइंस है, ये देखिए सीम है यहाँ पे। तो अगर बेंच को हम रिड्यूस नहीं करेंगे, छोटा नहीं करेंगे, विड्थ उसका कम नहीं करेंगे, तो कोयला तो बहुत सारा हमारा छूट जाएगा। ठीक है, इस चीज़ को समझिए, इस चीज़ को समझते हुए चलना है हमें, क्योंकि हमारा मकसद ही है कि चीज़ों को समझाना, आपको फील्ड से लेके जाना और समझाना। ठीक है, तो ये देखिए छोटी छोटी, ये आपको बेंचेस दिख रही होगी, यहाँ एक बेंच है, यहाँ एक बेंच है, यहाँ ये वाली बेंच है, ये आपको एकदम वर्टिकल वॉल टाइप से दिख रही होगी, लेकिन ये यहाँ पे बेंचेस है, बेंचेस का फॉर्म में स्लोप्ड है, बहुत कम विड्थ है लेकिन है विड्थ। ठीक है, ये हमारी हॉल रोड है, यहाँ से कोयला निकल के जाता है, यहाँ से कोयला निकल के सरफेस से होते हुए ये क्रशर की ओर निकल जाता है। ठीक है, क्रशर की ओर निकल जाता है। तो ये हमारी बाउंड्री रीच हो गई है। तो जितना हो सके हमारा मकसद होता है कोयला को निकालना, सेफ्टी को देखते हुए। <clears throat> ठीक है, सेफ्टी को देखते हुए कोयला कोयला निकालना। तो स्ट्राटा यहाँ पर अच्छी अच्छी थी, सेल थी, सैंडस्टोन थी, हार्ड स्टोन थी, तो इस, इसको जितना हो सकता था उतना रिड्यूस किया गया। नियर अबाउट ये एट्टी डिग्रीज तो होगी आराम से। ठीक है, ये जो अल्टीमेट पिट स्लोप है ये एट्टी डिग्री होगी आराम से। तो ये जो हमारा टॉप मोस्ट बेंच है, ठीक है, टॉप मोस्ट बेंच और जो और जो बॉटम है, यहाँ से अगर हम मीट करवा दें इसे हम, तो ये जो एंगल बनता है तो ये हमारा अल्टीमेट पिट स्लोप हो जाएगा हॉरिजॉन्टल के साथ। ठीक है, ये जो मतलब ये जो टॉप मोस्ट है और ये जो बॉटम मोस्ट है, इसके, इसको अगर इसके साथ हम मीट करा देते हैं तो ये जो एंगल फॉर्म करेगी हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है, ये जो हॉरिजॉन्टल के साथ फॉर्म करेगी एंगल बनाएगी, तो ये हमारी ये ये हमारी एंगल हो जाएगी अल्टीमेट पिट स्लोप एंगल हो जाएगी। और अगर मान लीजिए यही वाला केस अगर होता और हमारी माइन से करेंटली वर्किंग होती यहाँ पे, ठीक है, करेंटली वर्किंग होती यहाँ पे, तो ये हमारा ओवरऑल स्लोप एंगल हो जाता। ठीक है, तो चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी, रियलिस्टिक डायग्राम से भी समझ में आ गया, आपने देख भी लिया कि माइंस का कंडीशन क्या होता है। ठीक है, माइंस का कंडीशन में क्या होता है कि जब <clears throat> हमें और निकालना होता है तो हम कैच बेंचेस को छोड़ते जाते हैं, छोटा छोटा विड्थ का बेंचेस को छोड़ते जाते हैं और हम और बॉडी कोल कोल बॉडी को निकालते हुए जाते हैं। ठीक है, रियलिस्टिक डायग्राम के थ्रू भी हमने देख लिया इस चीज़ को कि किस तरह की दिखती है। जब जब हमारी वॉल्स बनती है तो ये हाई वॉल टाइप से दिखती है, वर्टिकली वर्टिकल वॉल टाइप से दिखती है।
और कैच बेंच के बारे में, ओवरऑल पीट स्लोप के बारे में, पीट स्लोप के बारे में और <clears throat> अल्टीमेट पीट स्लोप के बारे में हमने हमने अच्छे तरीके से समझ लिया। ठीक है, अभी भी लोग ज्वाइन कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, ये जो हमारा इमेज जो आपको दिख रहा है <clears throat> ये आपकी माइंस की है, प्राइवेट माइंस की है। और <clears throat> यहाँ भी आपको चीज़ें दिख रही होगी कि ये ये हमारी कोल की बेंच है और इंटरनल डंपिंग हमारा हो रहा है इधर से। ठीक है, जिस तरह हमने हमने यहाँ से सारी कोल को निकाली, यहाँ से पूरा कोल निकालने के बाद क्या हुआ कि ये डीकोल्ड एरिया बन गया। अब यहाँ इसके नीचे अब कोल नहीं है। ठीक है, इसके नीचे में हमारा अब कोल नहीं है। इसके नीचे जब हमारा कोल नहीं है तो क्या करेंगे हम इसे, हमने बोरहोल करके सब कुछ देख लिया, सीम प्लान सेक्शन करके सब कुछ ही देख लिया वहाँ पे कि इसका नीचे कोल नहीं है। तो अब हम जब इसके नीचे कोल नहीं है तो यहाँ पर हम दूर ले जाके क्यों डंप करेंगे कहीं जाके, हम यहीं पर जो हमारी मटेरियल यहाँ से एक्सकावेट हो, हो, होती भी जाएंगी, चाहे सैंडस्टोन हो चाहे सेल हो, उसे हम वहाँ से लेके आएंगे और ट्रक यहाँ पर आके इसे डंप कर देगी। तो इसे हम इंटरनल डंपिंग कहते हैं। ठीक है, ये देख रहे हैं कि माइंस में ही डंप की जा रही है, जिसे हम इंटरनल डंपिंग कहते हैं। ठीक है, ये हमारी इंटरनल डंपिंग हो गई। इंटरनल डंपिंग जो भी जो भी चीज़ें जहाँ पर दिखती है उसे मैं दिखाने की कोशिश कोशिश कर रहा हूँ। बाकी इसके मतलब बाकी सब के बारे में डिटेल में आपको आगे में भी क्वेश्चंस के थ्रू भी समझाए जाएंगे, लेकिन यहाँ पे चीज़ें दिख रही है तो आपको विजुअलाइज कराने की कोशिश मैं कर रहा हूँ। ठीक है, तो इंटरनल डंपिंग यहाँ पर आपको दिख रही है और डंपिंग यार्ड वगैरह भी है यहाँ पे। ठीक है, तो आज जो हमारा टॉपिक है और टॉपिक जो आज मैंने सोचा था स्टार्ट करने का वो है BOX-CUT। ठीक है, तो आज हम BOX-CUT स्टार्ट करते हैं। ठीक है, हम आज BOX-CUT की तरफ चलते हैं फिर।
चलिए अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है BOX-CUT। ठीक है, तो BOX-CUT को समझने के लिए कुछ हम चीज़ों को जान लेंगे। ठीक है, कुछ कुछ चीज़ें हैं जो हमें पता होनी चाहिए तो हम जान लेते हैं, थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं, थोड़ा सा BOX-CUT के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज ले लेते हैं बेसिक्स। उसके बाद स्टार्ट हम करेंगे BOX-CUT और अच्छी तरीके से इसे सब समझेंगे, क्योंकि ये थोड़ा सा टिपिकल होता है। थ्री डी में विजुअलाइजेशन थोड़ा सा टफ पड़ता है इसका। ठीक है, तो पूरी तरीके से कोशिश, कोशिश की जाएगी कि आपको अच्छी तरीके से समझा दिया जाए। ठीक है, थ्री डी विजुअलाइजेशन करा करा के समझा दिया जाए चीज़ों को। ठीक है, आप सिर्फ ध्यान बना के रखें, समझ में चीज़ें आपको आ जाएंगी। ठीक है, तो पहली चीज़ें जो, पहली चीज़ जो हम समझेंगे इसमें वो है कि जब हम, हम ओपन कास्ट माइनिंग से हम ओपन कास्ट माइनिंग करते हैं, ठीक है, तो उस समय जो हमारी ज़मीन जो हमें मिलती है तो वो हमें पूरी की पूरी ज़मीन ही खरीदनी पड़ती है, ठीक है, लीज होल्ड में नहीं मिलता है, ठीक है, लीज होल्ड में ज़मीन हमें नहीं मिलती है। लीज होल्ड में ज़मीन कहाँ मिलती है? लीज होल्ड में जो ज़मीन हमें मिलती है वो हमें मिलती है अंडरग्राउंड के केस में, ठीक है, पचास साल सौ साल के लिए ज़मीन हमने ले ली, फिर उसके बाद माइनिंग करते रहते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, ऊपर का सरफेस फीचर भी डैमेज नहीं होता है, तो उस केस में हमें क्या होता है कि खरीदना नहीं पड़ता ज़मीन को, ठीक है, ज़मीन को उस केस में हमें खरीदना नहीं पड़ता है, तो आ, हम लीज होल्ड में ले लेते हैं उसे। लेकिन ओपन कास्ट के केस में क्या है कि सरफेस का पूरा ही फीचर को हम इधर से उधर कर देते हैं, ठीक है, पूरा डिस्टर्ब कर देते हैं, इन्वायरमेंट इकोलॉजिकल बैलेंस सब बिगड़ जाता है हमारा, तो पूरा ज़मीन का ही यूज़ हम लोग करते हैं। तो इसीलिए क्या होता है कि उस ज़मीन को हमें खरीदना पड़ता है, ठीक है, तो उस पूरे ही ज़मीन को हम खरीदेंगे जहाँ पर आ, हमें माइनिंग करनी है, ठीक है, जहाँ हमें माइनिंग करनी है उस पूरे ज़मीन को हम खरीदेंगे, तो वो हमें लीज होल्ड में नहीं मिलती है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया कि लीज होल्ड में ज़मीन हमें कहाँ मिलती है, अंडरग्राउंड में मिलती है, और ओपन कास्ट की पूरी ज़मीन को हम खरीदते हैं, ठीक है। पहला पहला चीज़ जान लिया हमने। <clears throat> Next क्या है? नेक्स्ट है कि ज़मीन तो खरीद लिए हम लोग, ठीक है, ज़मीन खरीद लिए, तो <clears throat> या फिर ज़मीन ज़मीन खरीदने के समय भी बहुत सारी विवाद हो जाती है कि लोग वहाँ से हटना नहीं चाहते हैं, ठीक है, लोग यहाँ से हटना नहीं चाहते। ये क्वेश्चन है शायद एनसीएल का, एनसीएल 2018 का, याद आया अभी, ये शायद एनसीएल 2018 का क्वेश्चन शायद जूनियर ओवरमैन का ही क्वेश्चन है शायद, ठीक है। उसमें पूछा गया था कि ओपन कास्ट में सबसे मुश्किल काम क्या है, ठीक है, ओपन कास्ट ओपन करने के लिए सबसे मुश्किल काम क्या है, तो उसका आंसर था एक्विजिशन ऑफ लैंड, ठीक है, लैंड को एक्वायर करना, ठीक है, एक्विजिशन ऑफ लैंड, ठीक है, एक्विजिशन ऑफ लैंड, ठीक है, क्योंकि जो वहाँ लोग रह रहे होंगे वो अपना जगह जगह छोड़ने के लिए राजी नहीं होता, चाहे आप कितना भी पैसा उसे दें, वो छोड़ना नहीं चाहते जगह, ठीक है। उनका कहना यही होता है साफ साफ कि आप हमें जगह तो दे दीजिएगा, दूसरा जगह इससे बेहतर हमें मकान बना के दीजिएगा, लेकिन फिर हम खेती कहाँ से करेंगे, ठीक है, हमारे पास जो हुनर है वो खेती में ही है और खेती का ही पैदावार से हम खाते पीते और जीते हैं, ठीक है। तो इसके लिए क्या होता है, डिफरेंट स्कीम्स निकाला जाता है, that is घर में एक एक को नौकरी दे दी जाएगी, ठीक है, इस तरह कुछ स्कीम निकाली जाती है, प्लस पैसा भी दिया जाता है, दूसरे जगह में रिहेबिलेट भी करवा दिया जाता है उन्हें, ठीक है, बसा दिया जाता है। तो एक एक जगह से दूसरे जगह पर, ठीक है, पूरे समूह को बसाना, जो यहाँ पे रह रहे थे, गांव था उनका, तो यहाँ पर सीम मिल गया कोयला का, तो उसको, तो उन लोगों को यहाँ से हटाना है, ठीक है, दूसरे जगह पे शिफ्ट करवाना है, उन्हें उन्हें बसाना है राजी करके, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, रिहेबिलेशन बोलते हैं, ठीक है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रिहेबिलेशन बोलते हैं, ठीक है।
तो एक्विजिशन ऑफ लैंड हमने समझा, रिहेबिलेशन भी समझ लिया, ठीक है, लीज होल्ड एरिया कहाँ पे यूज़ होता है, ठीक है, ये भी हमने समझ लिया, और ओपन कास्ट के केस में हमें पूरा ज़मीन खरीदना होता है, ये भी हमने जान लिया, ठीक है। और एक्विजिशन ऑफ लैंड बहुत ही मुश्किल काम होता है, बहुत ही डिफिकल्ट जॉब होता है ओपन कास्ट के वर्किंग में, ठीक है। कॉस्टली अफेयर भी है प्लस मुश्किल भी है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक क्या है? नेक्स्ट है आउटक्रॉप और इनक्रॉप के बारे में समझ लेते हैं, ठीक है। आउटक्रॉप और इनक्रॉप के बारे में समझ लेते हैं। ये समझिए ये सरफेस है, ठीक है, सरफेस है, और सीम हमारी एक पास हुई है, ठीक है। सीम हमारी ऐसे करके डिपिंग डाउन है, जो हमारी कोल की सीम होती है वो ग्रेडियंट पर निकलते जाती है, ठीक है, डिपिंग डाउन होती जाती है। तो ये सरफेस पर विजुअलाइज्ड है, ठीक है। ये जो सीम है ये सरफेस से ही दिख रही है, ठीक है, जो सरफेस से ही दिख रही है तो इसे हम क्या, क्या बोल देंगे, आउटक्रॉप बोल देंगे। जो हमारा क्रॉप है वो आउट है, ठीक है, आउटक्रॉप है, या फिर कुछ यहाँ कूड़ा करकट से ढका हुआ होगा, ठीक है, जीरो पॉइंट पाँच मीटर एक मीटर ऐसे कुछ, तो उसे हम फावड़ा वगैरह मारेंगे तो निकल जाएगा, ठीक है। वहाँ डंप कर दिया होगा लोग वहाँ, तो इसी कारण से दिख, दिख नहीं रहा था, लेकिन वो अगर हम हटा देंगे उसको वेस्ट मटेरियल को वहाँ से तो दिखना शुरू हो जाएगा। तो इस, इस कंडीशन वाली जो, जो इस तरह की कंडीशन वाली जो सीम रहेगी उसे हम क्या, क्या बोलेंगे, आउटक्रॉप बोलते हैं, ठीक है। तो अपोजिटली इनक्रॉप क्या हो जाएगा, जो हमें सरफेस पर नहीं दिखेगी, ठीक है, सरफेस पे जो हमें नहीं दिखेगी उसे हम इनक्रॉप बोल देंगे, ठीक है, उसे भी देख लेते हैं, ठीक है, उसे भी देख लेते हैं। इसे मान लीजिए यहाँ से 40 मीटर, यहाँ से मान लीजिए 40 मीटर नीचे, ठीक है, 40 मीटर है, यहाँ से एक सीम स्टार्ट हुई है, ठीक है, यहाँ से सीम स्टार्ट हुई है, कोल की सीम जा रही है, ठीक है। तो यहाँ तक पहुँचने के लिए हमें क्या करना होगा, इंक्लाइन करना होगा, ठीक है, ज़्यादा अगर डेप्थ है तो सॉफ्ट करना होगा, ठीक है। तो डिफरेंट मीडियम से इस्तेमाल करना, करना होगा। तो इस तरह का जो सीम रहेगा या और बॉडीज रहते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, इनक्रॉप बोल देते हैं, ठीक है। इस तरह का सीम या और बॉडी को क्या बोल देंगे, इनक्रॉप बोल देंगे, ठीक है, I N C R O P, incrop, ठीक है। तो आउटक्रॉप भी समझ लिया हमने, इनक्रॉप भी समझ लिया हमने, ठीक है। नेक्स्ट चीज समझते हैं, नेक्स्ट हम समझते हैं स्ट्रिपिंग रेशियो, ठीक है। स्ट्रिपिंग रेशियो हम बेसिक से देखेंगे, ठीक है। स्ट्रिपिंग रेशियो हम ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो यहाँ पर हम नहीं, नहीं हम देखेंगे, बाद में उसे हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। हम अभी स्ट्रिपिंग रेशियो देख लेते हैं, एस आर से डिनोट करते हैं हम इसे। स्ट्रिपिंग रेशियो क्या होता है, ठीक है। स्ट्रिपिंग रेशियो हमारा था ओ बी अपॉन कोल या ओर, ठीक है, ओ बी अपॉन कोल या ओर। फिर मान लेते हैं एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं फोर बाय वन, ठीक है, that is four is to one. तो क्या हम इससे क्या समझेंगे, अगर मीटर में हम लेते हैं यूनिट को तो हम ये समझेंगे कि अगर 10 मीटर का कोयला हमें चाहिए तो 40 मीटर हमें ओबी को हटाना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है। ओबी को स्ट्रिप हटाना पड़ेगा, ठीक है, स्ट्रिप करना पड़ेगा, ठीक है। ओबी के लिए क्या, क्या, क्या वर्ड यूज होता है, स्ट्रिप। ओबी को स्ट्रिप करना पड़ेगा। और ओर्स के लिए क्या होता है, एक्सट्रैक्ट, ठीक है। चलिए ये सब बात की बात है। तो फोर इज टू वन का मतलब हो गया कि अगर हम मीटर में उसे लेते हैं, ठीक है, और 40 मीटर का अगर हम ओबी को रिमूव करते हैं तो हमें 10 मीटर का कोयला मिलेगा, ठीक है। इस तरह का कहीं भी अगर सिचुएशन बनता है तो हम स्ट्रिपिंग रेशियो क्या उसे बोल देंगे, फोर इज टू वन का, ठीक है। बहुत सारे बुक में आपको देखने को मिलेगा कोल अपॉन ओबी या ओर अपॉन ओबी, ठीक है। तो लेकिन एक क्वेश्चन आती है बी ई एस आर, ठीक है, break even stripping ratio is greater than ordinary stripping ratio, जिसको हम लोग स्ट्रिपिंग रेशियो भी बोलते हैं, ठीक है। उस समय हमारी क्वेश्चन गलत हो जाती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है, तो इसीलिए इस पर खासा ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। वो आपको बताई जाएगी जब वो आती है, तो आपको बताई जाएगी ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो के बारे में। तो ये स्टैंडर्ड बुक से ली गई है, ठीक है। डीजे, डीजे देशमुख बुक वगैरह जो है उसमें जो स्ट्रिपिंग रेशियो का जो फॉर्मूला है वो हमारा होता है ओबी अपॉन कोल, ठीक है, या और। तो हम किस तरह से पढ़ेंगे, एट इज टू वन, ठीक है, four is to one, six is to one, ठीक है, two point five is to one, इस तरह करके पढ़ेंगे, ठीक है। ऊपर में क्या रखेंगे, ओबी को रखेंगे, ठीक है। तो स्ट्रिपिंग रेशियो भी देख लिया कि अगर थ्री इज टू वन है तो हम क्या, क्या उससे मतलब होगा कि अगर मान लीजिए कि 3 मीटर का हम निकालते हैं ओबी तो हमें 1 मीटर का कोयला मिलेगा, ठीक है। <clears throat> ये हमने जान लिया। नेक्स्ट क्या देखते हैं, रिटर्न ऑन कैपिटल क्या होता है, ठीक है। रिटर्न ऑन कैपिटल क्या होता है, रिटर्न ऑन कैपिटल कहने का मतलब ये है कि अगर सीम हमारी थोड़ा सामने है, ठीक है, जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं इंडेक्स, आप देखिए इंडेक्स में क्या है, यहाँ 3 मीटर है एलुवियम, ठीक है, 5 मीटर है सैंडस्टोन, 6 मीटर है सेल, और कोल कितना है 3 मीटर। तो पहले हमें एलुवियम को हटाना पड़ेगा, फिर सैंडस्टोन को हटाना पड़ेगा, फिर सेल हटाएंगे, फिर तब जाके हमें कोयला मिलेगा, ठीक है। तो एलुवियम सॉइल में हमको ड्रिलिंग ब्लास्टिंग करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली उसे हमने हटा दिया, ठीक है, डायरेक्टली हमने उसे हटा दिया by shovel, deploying shovel and dumper. Next, जब जैसे ही हमने एलुवियम को हटा दिया तो हमें क्या दिखना शुरू हो गया, सैंडस्टोन दिखना शुरू हो गया। सैंडस्टोन तो ऐसे हटेगा नहीं, हाँ, मतलब कि रिमूव होगा नहीं, ठीक है। तो उसमें हमें क्या करना होगा, ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग टेक्निक अपनाना पड़ेगा। तो ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करते करते हम क्या करेंगे, सैंडस्टोन को भी पूरा रिमूव कर देंगे। कितना मीटर का है, 5 मीटर का है, ठीक है। जैसे ही सैंडस्टोन रिमूव हो जाएगा तो क्या हमें दिखना शुरू हो जाएगा, सेल दिखना शुरू हो जाएगा। तो वो भी हार्ड होता है, उसमें भी ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करना होगा। सेल जैसे ही रिमूव होगा तो क्या दिखने लगेगा, कोल, ठीक है। तब जाके हम कोल के पास पहुंचेंगे कहीं, ठीक है, तब जाके हम कोल के पास पहुंचेंगे। तो फिर <clears throat> cell को पूरा रिमूव करेंगे बाय ड्रिलिंग एंड ब्लास्टिंग, तो हमें क्या दिखना शुरू हो जाएगा, कोल दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> इतना सारा स्ट्राटास को रिमूव करना पड़ा, तब जाके कोल हमें मिला, ठीक है। अब समझिए कि ये अगर, अगर इसमें सिर्फ दो ही स्ट्राटा होता, ठीक है, दो ही स्ट्राटा होता, क्या क्या होता, मान लीजिए सैंडस्टोन होता, ठीक है, और एलुवियम ही रहता सिर्फ, ठीक, सिर्फ ये रहता, सिर्फ ये रहता, इसके बाद कोल आ जाता, ठीक है, यहाँ पर कोल आ जाता, ठीक है। तो इसमें मेरा क्या होता, स्ट्रिपिंग रेशियो रिड्यूस हो जाता, ओ बी अपॉन ओर कम हो जाता, ठीक है। तो क्या होता है यहाँ पे, रिटर्न ऑन कैपिटल हमारा जल्दी हो जाता, जल्दी हमें मिल जाता, जिसके लिए जिस मिनरल को हम एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, और एक्सट्रैक्ट किस लिए, किस लिए करना चाहते हैं, ताकि उससे कुछ अर्निंग कर सकें, ठीक है। तो जितना भी हमने कैपिटल इन्वेस्ट किया है उसमें, ज़मीन, ज़मीन खरीदा है, बाइक वाई, उसके बाद फिर एक्विजिशन ऑफ लैंड किया है, रिहेबिलिटेशन प्रोसेस किया है, और नौकरी का वादा किया है, स्कीम वगैरह देख के बहुत सारी चीज़ें, चीज़ें की है। उसके ऊपर से क्या मशीनरीज में हमारा डीजल का कंजप्शन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा ज़्यादा डीजल का कंजप्शन है, लाखों में कंजप्शन है डीजल की, प्लस सैलरीज है, वो सब कहाँ से आएंगे। तो एज अर्ली एज पॉसिबल अगर हमें क्या होता है मिनरल मिलना शुरू हो जाता है तो क्या होता है, वो हेल्पिंग हैंड्स बन जाता है, ठीक है, ओनर के लिए, और ओनर को फिर माइंस को चलाने में आसानी होती है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट्स होता है, बहुत सारा एक्सपेंडिचर होता है इन सब में। तो as early as possible return on capital अगर होने होना शुरू हो जाता है तो ओनर को भी आसानी होती है पेमेंट वगैरह करने में या फिर माइंस को चलाने में, ठीक है। तो ये हमारा रहा कंसेप्ट रिटर्न ऑन कैपिटल का, ठीक है। As early as possible return on capital होगा उतना बेटर होता है, ठीक है। हर केस में नहीं होता, लेकिन अगर हो गया तो अच्छी बात है। तो रिटर्न ऑन कैपिटल भी हमने समझ लिया, ठीक है, रिटर्न ऑन कैपिटल भी हमने समझ लिया। अब हम आते हैं BOX-CUT के ऊपर, ठीक है, अब हम आते हैं BOX-CUT के ऊपर, ठीक है, अच्छी तरीके से समझिएगा चीज़ों को। तो ये ज़मीन है, ठीक है, जो हमें माइनिंग के पर्पज से दी गई है, ये ज़मीन है जो हमें माइनिंग के पर्पज से दी गई है। यहाँ हमने ये वाली ज़मीन खरीदी है, ठीक है, पता चला कि यहाँ इसके नीचे कोयला है, ठीक है, <clears throat> कितना डेप्थ में है सब कुछ ही पता चल गया, ठीक है, कितना डेप्थ में है इसमें कोयला है, क्या स्ट्रिपिंग रेशियो, रेशियोज है और क्या इसका ब्रेक इवन स्ट्रिपिंग रेशियो रहेगा, ठीक है, सब कुछ का ही पता चल जाता है पहले ही, क्या डिजाइनिंग रहेगी इसका, जियो, जियो टेक्निकल पैरामीटर से इसका सब कुछ ही पता चल जाता है, ठीक है, <clears throat> regulations में दी गई है इसके बारे में, तो उसके अकॉर्डिंग फिर हम लोग अपना काम करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ हम समझेंगे पोजिशनिंग ऑफ BOX-CUT, कि जो पोजिशनिंग ऑफ BOX-CUT होगा वो कहाँ पे होगा, कहाँ पे लाई करेगा, ठीक है। सरफेस पे जो हम, अ, फर्स्ट BOX-CUT, फर्स्ट जो कट करेंगे ओपन कास्ट खोलने के लिए, ओपनिंग के लिए, तो फिर कहाँ पे करेंगे, इसका हम, अ, क्या फैक्टर है, क्या पैरामीटर्स है जो, अ, जो कि BOX-CUT को ओपन करने में अहम अहम भूमिका निभाएगी, उसे हम देख, देखते हैं, ठीक है। तो <clears throat> सपोज कीजिए कि जो हमारा ये बाउंड्री का जो डिस्टेंस है, ठीक है, ये हमारा सम, सपोज कीजिए कि चार किलोमीटर है, ठीक है, चार किलोमीटर। पहला पैरामीटर हम देखते हैं BOX-CUT का। तो इसमें बोला जाता है कि मिड ऑफ द बाउंड्री में करना बेस्ट है, ठीक है। BOX-CUT का जो पोजीशन होगा उसे अगर हम मिड ऑफ द बाउंड्री में रखेंगे तो बेस्ट है, ठीक है। तो दो दो किलोमीटर का रेंज में हमने रख लिया यहाँ पर, ठीक है। जो ये जो हमारी बाउंड्री थी, यहाँ जो सरफेस लिखी हुई, ये हमारी बाउंड्री है, ये हमारी बाउंड्री, ठीक है। तो मिड ऑफ द बाउंड्री को हमने चूज कर लिया BOX-CUT के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, नेक्स्ट पैरामीटर क्या है <clears throat> कि ओ बी अपॉन ओर कम होना चाहिए, ठीक है। ओ बी अपॉन ओर कम हो, होगा तो क्या होगा, रिटर्न ऑन कैपिटल जल्दी से होगा, ठीक है, हेल्पिंग हैंड्स बन जाएगा ओनर के लिए। तो ओ बी अपॉन और, और क्या होगा, कम होना चाहिए। तो इसके लिए क्या हम करेंगे, इसके लिए क्या करेंगे कि राइज मोस्ट साइड में हम चुनेंगे, ठीक है। हम जो माइनिंग करना शुरू करेंगे या फिर BOX-CUT का जो पोजीशनिंग रहेगा वो हम राइज मोस्ट साइड में लेंगे ताकि जल्द से जल्द हम मिनरल तक पहुंच सके, तो रिटर्न ऑन कैपिटल जल्दी होना शुरू हो जाए। तो यहाँ से समझिए, ठीक है, यहाँ समझिए कि अगर सीम इस तरह करके पास हुआ है, यहाँ से पास हुआ है, ठीक है, तो इसका राइज मोस्ट साइड कहाँ रहेगा अब इसके लिए, ठीक है, इसके लिए कहाँ रहेगा, इसके लिए अब कहाँ रहेगा, ये ये तो मिड का तो हम डिसाइड किए कि हाँ मिड से ही करना है, ठीक है। मिड से क्यों हमें क्यों हमें करना है, मिड से अगर नहीं करेंगे तो बेंचेस के लिए स्पेस कहाँ से बचेगा, ठीक है, हमें स्पेसेस तो चाहिए ना। यहाँ पर जैसे मान लीजिए कि चार स्ट्राटास हैं, ठीक है, एक है एलुवियल, एलुवियल सॉइल है, ठीक है, नेक्स्ट है सैंडस्टोन है, सेल है, कोल है, ठीक है, चार चार स्ट्राटा है, तो चार बेंच हमें ले लेके चलना है आगे तरफ से, ठीक है, इस डायरेक्शन में लेके जाना है, ठीक है, जिस जिस डायरेक्शन में हमारा जमीन है उस उस डायरेक्शन में लेके जाना है, इस डायरेक्शन में लेके जाना है, इस साइड में जमीन है या फिर इस साइड में जमीन है, तो चारों साइड में लेके हमें जाना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, पहले आप आराम से समझते जाइए, आप कुछ अभी आप लोग को हाइप चाह रहा होगा लेकिन समझ में सब कुछ आ जाएगा, अगर आप लास्ट तक बने रहते हैं तो आपको समझ में सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। तो पहला जो पोजीशन, पहला जो पैरामीटर क्या था, मिड ऑफ द बाउंड्री, तो वो हमने समझ लिया कि हाँ ये मिड ऑफ द बाउंड्री है, यहाँ पर ये, ये वाला हमारा पहला पैरामीटर है, तो यहाँ पर पोजीशनिंग का हम सोच लेंगे हाँ मिड ऑफ द बाउंड्री में करेंगे। नेक्स्ट पैरामीटर क्या था, ओ बी अपॉन ओर लिस्ट होना चाहिए, ठीक है, ताकि हमारा रिटर्न ऑन कैपिटल जल्दी हो सके, ठीक है। तो वो हम देख लेंगे कि राइज मोस्ट साइड में रहेगा, तो यहाँ पर से हम देखते हैं कहाँ रहेगा, ठीक है, तो वो देखते हैं कि ये वाला ही जमीन रहेगा, ठीक है, ये यहाँ पर ही करेंगे तो अच्छा है कि जल्दी यहाँ से मिल जाती है तो ठीक है, ठीक है। तो ये मैं, ये हमारी क्या हो जाती है, इफेक्टिव पोजीशन हो जाती है। अगर हमें <clears throat> दोनों ही चीज़ें मिल जाती है कि मिड में, मिड में ही हमारा अगर जो और है वो, वो अगर कम दूरी पर है, सेलोवर डेप्थ पर है, तो हमारा, तो हमारे लिए अच्छा बात है। अगर नहीं, अगर सेलोवर डेप्थ पर मिलता है तो हम एडजस्ट कर लेंगे उस हिसाब से, ठीक है ना, उस हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा। हर केस में तो ऐसा नहीं होगा कि आपको मिड में ही आ, मतलब लिस्ट पोजीशन मिल जाएगी आपको, ठीक है, कम से कम दूरी मिल जाएगा, लेकिन हम प्रीफर करते हैं mid of the bench, mid of the boundary में कि हमारा BOX-CUT का पोजीशनिंग यहाँ पे हो, ठीक है, यहाँ से हो, चाहे इधर से इधर, मतलब इधर, हाँ, mid, mid of the boundary में हमारा पोजीशनिंग हो BOX-CUT का, ठीक है, तो दोनों पैरामीटर में जो हमें सहज लगे वो काम हमें करना है। जैसे मिड ऑफ द बाउंड्री हो गई या फिर ओ बी अपॉन कोल। लेकिन मिड ऑफ द बाउंड्री हम इसलिए लेते हैं ताकि हमारी बेंच, बेंच बनाने के लिए हमें स्पेसिंग जितना चाहिए वो हमें सफिशिएंट मिल जाता है। ठीक है, समझ रहे हो कि यहाँ से बेंच बनाना पड़ेगा, वो आपको समझ में आ जाएगा धीरे धीरे। तो चलिए दो चीज़, दो, दो पैरामीटर पर ये चीज़ लाई कर गई कि mid of the boundary and O B upon और का रेशियो कम होना चाहिए ताकि रिटर्न ऑन कैपिटल जल्दी हो सके। तो ये, ये दोनों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम पोजिशनिंग करते हैं BOX-CUT का। ठीक है, तो हमने यहाँ पर मानिए कि मिडिल में हमने पोजिशनिंग कर दिया BOX-CUT का। अब हम शुरू करेंगे। ठीक है, BOX-CUT पोजीशन डिसाइड हो गया कि कहाँ है, किस किस पैरामीटर पर हुआ। दो पैरामीटर था, पहले था mid of the boundary, second क्या था ओ बी अपॉन कोल या और, वो लिस्ट होनी चाहिए। ठीक है, इसके बारे में बता दी गई है आपको। ठीक है, तो ये वाली हमारी ज़मीन थी, ठीक है, ये वाली हमारी ज़मीन थी और इस पर हम <clears throat> माइनिंग करने वाले हैं। ठीक है, ओपन कास्ट माइनिंग करने वाले हैं। तो ये, ये वाला, ये वाला पोजीशन मान लीजिए कि यहाँ पर हमें करना है। ठीक है, यहाँ पर हमें BOX-CUT बनाना है, इस तरह का रेक्टेंगुलर शेप देना है इसे। अभी तो है नहीं, इसे शेप देना है, रेक्टेंगुलर शेप देना है। ठीक है, तो इसे मिटा देते हैं अभी। ठीक है, इरेज कर दिए इसे हम, इसे हमने इरेज कर दिया। ठीक है, तो अब यहाँ तक पहुँचने के लिए हमें यहीं से स्टार्ट करना पड़ेगा। ठीक है, रैंप तरह से बनाया गया है, तो ये समझिए कि यहाँ से हम स्टार्ट किए। ठीक है, सॉवेल ले आए, ठीक है, सॉवेल लेके आए और यहाँ से स्टार्ट कर दिया। अब जैसे जैसे जाते रहेंगे साइड नीचे नीचे जाते रहेंगे तो धीरे धीरे जाएंगे। ठीक है, ताकि ये रास्ता भी बन जाए। तो फर्स्ट समझिए माइनस जीरो पॉइंट वन मीटर गए नीचे हम, ठीक है, माइनस से दर्शा रहे हैं इसको हम। फिर माइनस जीरो पॉइंट पाँच मीटर नीचे गए हम, ठीक है, फिर जीरो पॉइंट पाँच मीटर नीचे गए हम, ठीक है, फिर zero point minus zero point पाँच मीटर नीचे गए हम, ठीक है, इसी तरह बढ़ते जा रहा है। फिर यहाँ माइनस वो एक मीटर चल गए नीचे, ठीक है, एक मीटर नीचे गए। अब यहाँ तक हम पहुँच गए, ठीक है, यहाँ तक हम पहुँच गए। अब हमें क्या करना है, यहाँ से यहाँ का सारा पहले हम क्या करेंगे, फर्स्ट लेयर हम हटा देंगे। फर्स्ट लेयर हमारा क्या था, एलुवियल था। देखिए देखिए यहाँ पे क्या था, एलुवियल सॉइल था तीन मीटर का, तो तीन मीटर का एलुवियल सॉइल हम यहाँ से हटा देंगे। ठीक है, <clears throat> तीन मीटर का जो हमारा एलुवियल सॉइल होगा हम उसे यहाँ से हटा देंगे। ठीक है, तो आपने समझ लिया कि फर्स्ट में हम क्या किए, ग्रेडियंट उतारते गए और वहाँ तक पहुँचे। जैसे कि यहाँ पर हम पोजीशन के बारे में सोच लेते कि हाँ यहाँ पर हम BOX-CUT का पोजीशन करेंगे, तो यहाँ पर हम धीरे धीरे डिप्रेशन करते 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 यहाँ तक आए। ठीक है, एक, एक मीटर तक, हम, हम मान लीजिए कि यहाँ तक आते आते एक मीटर डाउन तक पहुँच गए, माइनस एक मीटर डाउन तक पहुँच गए। ठीक है, सरफेस को हम जीरो मीटर मानेंगे, जो सरफेस है ये जीरो मीटर बेस हम मानते हैं। ठीक है, ये सरफेस को जीरो मीटर बेस हम मानेंगे और इसके रिस्पेक्ट में जितना हम नीचे जाएंगे उसे हम माइनस से दर्शाएंगे। ठीक है, तो हम पहुंचते पहुंचते यहाँ पर सोवल डंपर कॉम्बिनेशन से निकालते निकालते यहाँ रैंप उतारते उतारते रास्ता बनाते गए हैं। ठीक है, ग्रेडियंट पर, इसे हम एक्सेस ट्रेंच बोलते हैं। ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, एक्सेस ट्रेंच बोलते हैं।
ठीक है, इसे हम क्या बोल लेते हैं, access trench, A double C E double S, access trench, ठीक है, जाने का रास्ता हो गया, ठीक है। तो दो रास्ता हम बना लिए, एक इधर से बना लिए, एक रास्ता इधर से बना लिए, ग्रेडियंट पर उतार लिए इसे हम, ताकि डंपर का आवाजाही हो, ठीक है। ये निकालते जाएगा सॉइल यहाँ से और डंपर कहीं दूर जाके, यहाँ से डंपर इस, इस रास्ते से आएगा और कहीं दूर जाके यहाँ पर डंप कर देगा, ठीक है, दूर जाके कहीं पर यहाँ डंप कर देगा, ठीक है। तो इधर से आएगा और इधर से चला जाएगा, इधर से एंट्री कर लेगा, ठीक है, इधर से एग्जिस्ट, एग्जिट करेगा और इधर, इधर से निकल, निकल के यहाँ डंप यार्ड में जाएगा और ये, ये रास्ता रहेगा उसका जाने का, ठीक है। दो एक्सेस ट्रेंच हम बनाते हैं इन और आउट के लिए, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि यहाँ पर आया तो फर्स्ट क्या किया, वो एलुवियल सॉइल को रिमूव करना शुरू किया। तीन मीटर का एलुवियल सॉइल को रिमूव करना था उसे, ठीक है, कर दिया, एलुवियल सॉइल का रिमूव उसने कर दिया, ठीक है। क्या जो उसका डायमेंशंस रहेगा BOX-CUT का, वो क्या रखता है, ठीक है, वो हम जनरली कितना रखते हैं, वो हम जनरली रखते हैं लंबाई रख लेते हैं 500 मीटर, ठीक है, चौड़ाई रख लेते हैं 50 मीटर, ठीक है, इन मीटर्स में रहेगा सब 500 और 50 जनरली रखते हैं, ठीक है। BOX-CUT का डायमेंशन हमा, हमारा जनरली ये रहता है, ठीक है। और डेप्थ क्या रहता है, <clears throat> डेप्थ तो अभी जैसे कि वो स्टार्टअप पर डिपेंड, डिपेंड करता है। जैसे अभी हमारा क्या था, एलुवियल सॉइल है, ठीक है, एलुवियल सॉइल है तो हम क्या करेंगे कि एलुवियल सॉइल तीन मीटर का था, तीन मीटर फर्स्ट हम यहाँ से हटा दिए, ठीक है। तो ये हमारा अब मान लीजिए कि यहाँ BOX-CUT बन गया हमारा, इसका जो डेप्थ है वो कितना है, डेप्थ इसका है minus three with respect to surface, ठीक है, with respect to surface minus three metre, ये हमारा बन गया। ये रैम्प भी बना हुआ है हमारा, ठीक है, एक्सेस ट्रेंच, एक्सेस ट्रेंच भी बना हुआ है हमारा अच्छा तरीके से, ठीक है, ये बन गया। फर्स्ट हम एक डायरेक्शन में प्रोसीड करके दिखाएंगे, ठीक है, फर्स्ट हम एक, एक डायरेक्शन में बेंच को चला के दिखाएंगे, फिर उसके बाद तीनों, तीनों डायरेक्शन में हम समझ लेंगे फिर, ठीक है। चलिए हम समझते हैं, ठीक है, हम अच्छी तरीके से समझेंगे। तो यहाँ से तो हमने एलुवियल सॉइल को निकाल लिया, तो क्या दिखना शुरू हो गया वहाँ पर, यहाँ से जब हमने एलुवियल सॉइल को निकाल लिया तो हमें दिखना शुरू हो गया यहाँ पर सैंडस्टोन, ठीक है, हमें क्या दिखना शुरू हो गया यहाँ पर सैंडस्टोन। इसे थोड़ा बड़ा करते हैं, ठीक है। जब हमने यहाँ से एलुवियल सॉइल को यहाँ से जब, जब हमने निकाल लिया था तो हमें दिखना शुरू हो गया यहाँ से सैंडस्टोन, ठीक है, सैंडस्टोन वहाँ पर दिखना दिखना शुरू हो गया, ठीक है। ये हमारा पोजीशन था BOX-CUT का, और इसका जो डेप्थ था वो हमारा था माइनस थ्री मीटर, ठीक है, माइनस थ्री मीटर हो चुका है डिप्रेशन, और ये हमारा रैम्प था, ठीक है, एक्सेस ट्रेंच। नेक्स्ट क्या है, अब हम क्या कर, करेंगे कि इसी, इसी डायरेक्शन में, एक डायरेक्शन में हम बढ़ाते चलते हैं, ठीक है। इस डायरेक्शन में मानिए कि हम बेंच को बढ़ाते जा रहे हैं, ठीक है, एलुवियल सॉइल का बेंच को हम इस डायरेक्शन में बढ़ाते जा रहे हैं। बढ़ाते बढ़ाते क्या कर रहे हैं कि वही जो तीन मीटर का जो लेयर था हमारा एलुवियम का, उससे पूरा ही निकालते जा रहे हैं। इस पूरे, पूरे जमीन से, इस पूरे, पूरे एरिया से एलुवियम को हटा दिया, जैसे समझिए इतना डेप्थ तक हटा दिया, ठीक है। ये जो डेप्थ दिख रहा है आपको, ये पूरे डेप्थ तक एलुवियम को हटा दिया, ठीक है, ये पूरा ही जो जो यहाँ पर डेप्थ है, इस पूरे ही डेप्थ से एलुवियम को हटा दे रहा है। तीन मीटर का डेप्थ तक एलुवियम को यहाँ से हटा दिया। ठीक है, जब हटा दिए तो क्या हुआ, जब हटा दिए तो एलुवियम का जो बेंच था, ठीक है, वो ये तो हमारा सरफेस था, ठीक है, ये सरफेस, और जो एलुवियम का बेंच हो गया वो यहाँ तक आ गया, ठीक है, वो यहाँ तक आ गया। ठीक है, सरफेस चलिए सर्फ यहाँ पर दिखाया गया तो इसको ही ले लेते हैं, सरफेस को हम थोड़ा इधर ले लेते हैं, ठीक है, सरफेस हम यहाँ से ले लेते हैं, सरफेस यहाँ से लेते हैं, ये ये जो बेंच है इसे हम एलुवियम का मान लेते हैं, ठीक है, तो एलुवियम हमारा कहाँ तक आ गया, माइनस तीन मीटर तक आ चुका है, ठीक है, तो हमारा जो पहला बेंच का फॉर्मेशन था वो हो गया, ठीक है, तो इस समय सरफेस कितना है उसका, सरफेस का जो जो हम मान के चले थे वो कितना मान के चले थे, सरफेस का जो हम मान के चले थे बेस वो था हमारा जीरो मीटर, ठीक है, वो हमारा था जीरो मीटर, ये सरफेस है, इसे हमने जीरो मीटर माना, ठीक है, तो विथ रिस्पेक्ट टू सरफेस हमारा कितना हो गया, ये माइनस तीन मीटर हो गया, ठीक है, तो यहाँ से भी आपको दिखना शुरू हो गया होगा, ठीक है, यहाँ से आपको दिखना शुरू हो गया होगा कि सरफेस जो हमारा है वो हमारा है जीरो मीटर पर, जीरो मीटर पर है, और जो हमारा <clears throat> एलुवियम बेंच है वो हमारा है माइनस तीन मीटर, ठीक है, तो हमें BOX-CUT में क्या दिखना शुरू हो गया था, यहाँ पे हमें BOX-CUT में दिखना शुरू हो गया था सैंडस्टोन दिखना शुरू हो गया, जस्ट नेक्स्ट लेयर शुरू हो गया था दिखना, क्योंकि तीन मीटर का एलुवियम हमने निकाल लिया यहाँ से, तो हमें सैंडस्टोन दिखना शुरू हो गया, ठीक है, सैंडस्टोन जब दिखना शुरू हो गया तो क्या करेंगे यहाँ, यहाँ हम बाय ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करके हम क्या करेंगे, यहाँ का सैंडस्टोन निकालेंगे, ठीक है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करके सैंडस्टोन निकाल लेंगे। तो ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग जब हमने करना शुरू किया, यहाँ से सैंडस्टोन को हमने निकाल लिया, डंपर का डंपर और शोवेल कॉम्बिनेशन से सैंडस्टोन भी निकाल लिया। तो सैंडस्टोन जब इस पूरे एरिया से निकाल लेंगे, इस BOX-CUT वाले एरिया से, तो कितना डेप्थ हो जाएगा अब इस जगह का, पहले था माइनस तीन मीटर, चूंकि सैंडस्टोन का स्ट्राटा का विड्थ है पाँच मीटर, तो ये हो जाएगा माइनस एट मीटर, ठीक है, माइनस एट मीटर हो जाएगा जी। तो माइनस एट मीटर हो गया अभी ये पूरा जो माइंस का जो डेप्थ है, डीपेस्ट पॉइंट है, वो माइनस एट मीटर हो गया, ठीक है, माइनस एट मीटर हो चुका है। नेक्स्ट, अब क्या है कि ये जो ये जो हमने बेंच को यहाँ पर पहुंचा दिया था एलुवियम को, ठीक है, यहाँ पर पहुंचा दिया, अभी आप समझिए, समझते जाइए, लास्ट में सबको समझ में आएगा, ठीक है। एलुवियम का बेंच हमने यहाँ पर पहुंचा दिया माइनस तीन मीटर को। फिर अब ये वाला जो बेंच है सैंडस्टोन का बेंच को लेके चलेंगे और इसे भी हम यहाँ तक पहुंचा देते हैं, ठीक है, यहाँ तक आ गया सैंडस्टोन। इस बेंच का अब क्या हो जाएगा, इस बेंच का डेप्थ क्या हो जाएगा, इस बेंच का डेप्थ हो जाएगा माइनस एट मीटर। तो आपको यहाँ से दिख रहा है कि सरफेस हमारा था जीरो मीटर पर, ठीक है, सरफेस जो हमारा है वो है जीरो मीटर पर। उसके बाद जो हमारा एलुवियम का बेंच है वो है माइनस तीन मीटर पर, ठीक है। उसके बाद जो हमने सैंडस्टोन का बेंच लेके चले हैं हम लोग वो है माइनस एट मीटर पर, यहाँ तक पहुंचा है, ठीक है। यहाँ से देखिए सैंडस्टोन का हम यहाँ तक गड्ढा करके डिप्रेशन करके यहाँ तक बेंच बना चुके हैं, ठीक है, ये सरफेस वाला लाइन को हटा दे रहे हैं। ठीक है, सरफेस को मानिए वहाँ पर सरफेस वाला लाइन को हटाना ठीक नहीं, ठीक है, सरफेस वाला लाइन को किसी और लाइन से दिखाते हैं। ठीक है, ये सरफेस मानिए, ये सरफेस है हमारा। ठीक है, ये सरफेस जो है हमारा, इसे हम पूरा ही येलो कर देते हैं। ये हमारा जीरो पर, ठीक है, ये हमारा जीरो पर है। उसके बाद वाली बेंच कौन सी है, उसके बाद वाली बेंच हमारी एलुवियम की है, उसके बाद सैंडस्टोन की है, जो कि माइनस थ्री और माइनस एट मीटर डिप्रेशन पर है रेस्पेक्टिवली। ठीक है, तो जैसे ही हमने सैंडस्टोन को हटा लिया तो हमें क्या दिखना शुरू हो गया वहाँ पे, जैसे ही हमने सैंडस्टोन को यहाँ से हटाया तो हमें दिखना शुरू हो गया यहाँ पर सेल। ठीक है, सेल दिखना शुरू हो गया। सेल भी चूंकि हार्ड हार्ड लेयर होती है तो इसमें भी हमें क्या करना होगा, ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करना होगा। तो ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग जब इसको हम किए, कितना मीटर का, ये छः मीटर का है। ठीक है, छः मीटर का ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग कर लिए, तो पहले से ही आठ मीटर था और छः मीटर कर दिए इसमें, तो कितना हो गया, ये हो गया माइनस फोर्टीन मीटर डेप्थ हो गया। ठीक है, माइनस फोर्टीन मीटर डेप्थ हो गया, अब ये माइनस फोर्टीन मीटर डेप्थ हो गया। ठीक है, अब इस माइनस फोर्टीन मीटर डेप्थ को हम लेके चलेंगे आगे। ठीक है, आगे लेके चलेंगे और इसे भी यहाँ तक का पूरे पूरे एरिया का ज़मीन हम माइनस फोर्टीन मीटर कर देंगे डेप्थ। ठीक है, तो माइनस फोर्टीन मीटर कर देंगे। तो ये वाला जो बेंच यहाँ तक है जो हम लेके आ चुके हैं, आ गए यहाँ तक हम लेके आ गए, इसका जो विड्थ हो जाएगा ये अब चल जाएगा सेल तक, यहाँ तक आ गया। ठीक है, और इसका जो इसका जो डिप्रेशन पॉइंट रहेगा वो कितना हो जाएगा, अब इसका डिप्रेशन पॉइंट हो जाएगा माइनस थ्री माइनस एट, ये कितना हो गया माइनस फोर्टीन। ठीक है, माइनस फोर्टीन। तो आपको दिख रहा होगा सीढ़ीनुमा स्ट्रक्चर बन चुका है यहाँ पे। ठीक है, बेंच का फॉर्मेशन हो गया, स्टेचुटरी टाइप से बेंच हम बनाते जा रहे हैं, उसका विड्थ को उसके <clears throat> जो स्टेचुटरी रेगुलेशंस में लिखे गए हैं उस हिसाब से हम विड्थ को उसको फॉलो करते जाएंगे और बेंच को हम आगे लेके हम चलते जा रहे हैं और हमारी ओपन कास्ट माइंस एक डायरेक्शन में हम आपको दिखा रहे हैं वो बनती जा रही है। ठीक है, इसी तरह का हम आपको एक डायरेक्शन में दिखा रहे हैं। तो सेल, सेल जब हमने रिमूव कर लिया तो हमें क्या दिख गया, कोल। ठीक है, अब हमें यहाँ दिख गया कोल। और जैसे ही कोल यहाँ दिखना शुरू हो गया तो हम कोल हम लेंगे, ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करेंगे, कोल लेंगे, सेम उसी तरह का बेंच हम चलाएंगे। ठीक है, बेंच को चलाएं यहाँ से, और उसके बाद हमने कोल का लेना शुरू कर दिया। ठीक है, कोल को लेना शुरू कर दिया। तो कोल हम थोड़ा इसको छोटा करते हैं। ठीक है, इसको हम थोड़ा छोटा कर दिया तो कोल मेरा यहाँ पे है। ठीक है, तो कोल, कोल भी हमने, हम यहाँ से देख पा रहे हैं कि कोल हमारा यहाँ पे है, तो कोल भी हम इसी तरह बेंच चला के ले लेंगे। ठीक है, तो बेंच बाय बेंच हम, हम इसको लेके चलते रहे और हमने क्या किया कि ओपन कास्ट माइन को अच्छी तरीके से खोल लिया। और आप, आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि हमें स्पेसिंग की कितनी ज़्यादा जरूरत पड़ती है। ठीक है, कि ये एक बेंच को चला रहा है, फिर दूसरी बेंच को मतलब चलाना है, फिर तीसरा बेंच को चलाना है, इसी तरह करके बेंच को आगे बढ़ाते जाना है और धीरे धीरे कोयला एक्सपोज होते जाएगा और हमें इसे ले, लेते हुए जाना है। ठीक है, इसे हम इरेज करके फिर अच्छी तरीके से एक बार ड्रॉ करके बताते हैं आपको। ठीक है, अच्छी तरीके से समझिएगा, अब तो चीज़ें आपको क्लियर हो गई ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा करते हैं इसे। ठीक है, हाँ, ठीक है, तो जो हमारी सरफेस की एलिवेशन थी वो कितनी थी, जीरो मीटर पे हम लेके चले थे इसे, ठीक है, जीरो मीटर का एलिवेशन था। नेक्स्ट जो हमने एलुवियम सॉइल का, ठीक है, पीला से दिखाते हैं, पीला रंग का ही होता है, ठीक है, ये पीला रंग का था, तो इसका डिप्रेशन कितना है, हमने मिट्टी निकाल लिया यहाँ से, तो माइनस तीन मीटर का हो गया था ये, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या था, हमारा सैंडस्टोन था, सैंडस्टोन का जब हमने पूरा रिमूव किया था वहाँ से, तो ये कितना, कितना तक हो गया था, ये माइनस एट मीटर हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या था, हमारा सेल था, ठीक है, सेल को जब हम रिमूव किए थे, ठीक है, तो ये हो गया था माइनस फोर्टीन मीटर, छः मीटर का बेंच था ये, तो इसका बेंच हाइट कितना हो जाएगा, छः मीटर का, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा क्या है, उसके बाद सेल को हटाते ही हमें कोल दिखने लगा था, तो कोल का भी हम बेंच को लेके चले और यहाँ पर हमारी कोल की बेंच आ गई यहाँ तक। अब तीन मीटर की है तो माइनस सेवनटीन हो जाएगी, सेवनटीन मीटर, ठीक है। BOX-CUT का भी यहाँ पर जो डीपेस्ट पॉइंट हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस सेवनटीन मीटर, ठीक है। तो माइंस का जो डीपेस्ट पॉइंट है वो कितना है, माइनस सेवनटीन मीटर, ठीक है। जो डीपेस्ट पॉइंट है वो कितना हो गया अभी, माइनस सेवनटीन मीटर। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि सिस्टमेटिक वे में किस तरह फर्स्ट हमने BOX-CUT को ओपन किया, ठीक है। यहाँ से रैंप हम लेके गए थे फर्स्ट ऑफ ऑल, यहाँ से रैंप लेके नीचे नीचे उतरे थे हम। उसके बाद ये जो हमारा एक्सेस, एक्सेस ट्रेंच बनते गया, उसके बाद फिर हम पहुंचे यहाँ BOX-CUT के पास पहुंचे, ठीक है। इसे हमने शेप दिया, रेक्टेंगुलर शेप, ठीक है। जनरली कितना देते हैं हम, 500 मीटर लंबाई करते हैं और 50 मीटर चौड़ाई कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या किया हमने, इसे इस डायरेक्शन में फैलाया, ठीक है, इस डायरेक्शन में हमने इसे फैलाया, इस डायरेक्शन में फर्स्ट हमने इसे फैलाया, ठीक है। और आपको किस तरह से बताया कि पहले हम जो एलुवियल लेयर का सोइल, सोइल को हटाएं, पहले हम BOX-CUT से 3 मीटर का सॉइल निकालें तो माइनस तीन मीटर बना, फिर उसे हम एक्सटेंड करते गए, बाउंड्री तक एक्सटेंड किया, ठीक है। उसके बाद क्या किया, माइनस तीन मीटर हो चुका था, तो उसके बाद क्या दिखने लगा हमें, सैंडस्टोन दिखने लगा। तो हमने क्या किया, ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग किया, फिर ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करके हमने उसे हटाया और क्या किया कि उस बेंच को भी आगे लेते हुए चले। तो उस बेंच का डेप्थ क्या हो चुका था, माइनस एट मीटर हो चुका, ठीक है। उस बेंच का जो डेप्थ हो चुका था वो क्या हो चुका था, माइनस एट मीटर हो चुका था, क्योंकि माइनस तीन मीटर का एलुवियम निकल चुका, ठीक है। और हमने वहां से सैंडस्टोन भी निकाला तो माइनस एट मीटर हो गया, उसे भी लेके हमने चला और फिर यहाँ पे आ, यहाँ, यहाँ तक आ गए, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था कि जैसे ही माइनस एट मीटर यहाँ पर, यहाँ पर बच गया इस BOX-CUT में, तो फिर हमें दिखना शुरू हो गया था सेल, सेल को भी ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग किया, फिर आगे की तरफ चले, ठीक है, बेंच को लेते लेते चले, तो माइनस फोर्टीन मीटर का माइंस का डेप्थ के साथ हम बढ़े आगे। उसके बाद जैसे ही हमने सेल को रिमूव किया तो हमें कोयला दिख गया, तो कोयले क्या किया कि वहां भी ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग करके बेंच को धीरे धीरे आगे बढ़ाने लगे, ठीक है। तो अभी हमने आपको बताया यहाँ से एक डायरेक्शन में, सिर्फ एक डायरेक्शन, और, और हमने क्या कहा पहले कि हम एलुवियम सॉइल को लेकर चले गए बाउंड्री तक, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर बताने के लिए जगह थी नहीं यहाँ पे, तो बाउंड्री तक ही सटाना पड़ा उसे, ठीक है। तो बाउंड्री तक लेके लेके हम चले आए, फिर हम सेल को भी बाउंड्री तक लेके आए, फिर हम उसके बाद सैंडस्टोन को लेके आए, उसके बाद सेल को लेके आए, उसके बाद कोल को लेके आए। कोल को लेते हुए हम बढ़ रहे हैं आगे की तरफ, ठीक है। लेकिन सपोज कीजिए कि जो आपको फर्स्ट में बताया गया था कि 4 किलोमीटर का जमीन है हमारे पास, ठीक है, 4 किलोमीटर विड्थ की जमीन है।
सपोज, तो हम क्या किए थे कि BOX-CUT का पोजीशनिंग किया थे, मिड में किए थे, ठीक है। तो मिड से क्या हुआ कि मान लीजिए कि जब हमारा एलुवियम सॉइल है उसको हमने बढ़ाया, ठीक है, एक्सटेंड किया, BOX-CUT बनाने के बाद जब एक्सटेंड किया उसे, मान लीजिए कि वो 400 मीटर तक बढ़ गया आगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि उसके पीछे पीछे सैंडस्टोन का भी बेंच को हम आगे बढ़ाना शुरू कर देंगे, ठीक है। जैसे कि हमने 400 मीटर बोला था कि जो हमारी एलुवियम सॉइल की बेंच है बढ़ गई आगे, ठीक है, तो 400 मीटर बढ़ गया। तो अब क्राउडिंग का वहाँ पर चांसेस है नहीं, 400 मीटर वो आगे निकल चुकी है, ठीक है। एज फॉर एग्जांपल मान रहा हूँ कि 400 मीटर वो आगे बढ़ गई है, तो हम आराम से अब क्या करेंगे, ये वाली ये वाली जगह तो हमारी वैकेंट हो गई, ठीक है। ये वाली जो हमारी जगह है, ये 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 वाली जो BOX-CUT के पास है, यहाँ पर यहाँ पर वाली जो हमारी जगह है, ये तो ये तो वैकेंट हो गई, वो तो बढ़ चुका है, कुछ यहाँ तक आ चुका होगा, 400 मीटर है तो यहाँ तक आ चुका होगा, बढ़ गया होगा आगे वो, तो यहाँ हमारा वैकेंट हो गया। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से क्या करेंगे, अब जो दूसरा बेंच है वो यहाँ से स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, यहाँ से इस डायरेक्शन में स्टार्ट कर देंगे हम, ठीक है, इस डायरेक्शन में स्टार्ट कर देंगे। तो हमारा कौन सा बेंच चलना स्टार्ट हो गया, सैंडस्टोन, ठीक है, उसका पीछे पीछे जाना शुरू हो गया, ठीक है। तो जब जब तक वो 800 तक जाता है तब तक हमारा सैंडस्टोन 400 तक चला जाएगा, ठीक है। जब तक वो चला गया उसके पीछे पीछे हम क्या स्टार्ट कर देंगे, फिर यहाँ से सेल स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। फिर फिर तो तब तक हमारा क्या होगा कि एलुवियम का बेंच 1200 जा चुका होगा, ठीक है, उसके पीछे ये हमारा होगा 800 पर होगा, उसके बाद हमारा सेल होगा 400 पर चला जाएगा। तब तक हम क्या करेंगे, जैसे कोल को स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, कि क्राउडिंग का हमारा चांस ना रहे और धीरे धीरे हमारा जो बेंच है वो अलग अलग डायरेक्शन में, जैसे कि इस डायरेक्शन का एग्जांपल लेके हमने हमने आपको समझाया, उसी तरह इस डायरेक्शन में भी चला सके, जिस जिस डायरेक्शन में हमारा जमीन है इस डायरेक्शन में चला सके, ठीक है, इस डायरेक्शन में जमीन है तो उस डायरेक्शन में भी चला सके। तो इसी तरह का बेंचेस को फॉर्म करते करते सेफली सेफली तरीके से हम सेफ्टी को प्रमोट करते हुए हम बेंचेस को बेंचेस का फॉर्मेशन करेंगे और अपना ओपन कास्ट वर्किंग को एडवांस करते जाएंगे, ठीक है। बाउंड्री तक लेके हम उसे उसे जाएंगे और, और अपना हम एक्सट्रैक्ट करते जाएंगे या कोल निकालते जाएंगे, ठीक है। तो ये तरीका होता है BOX-CUT का, ठीक है। तो इसी तरह बेंच बनाते बनाते हम जाके जो काम हम करते हैं, ठीक है, फर्स्ट ओपनिंग के जरिए, BOX-CUT के ओपनिंग के जरिए, that is और रेक्टेंगुलर ओपनिंग, ठीक है, उसके उस, उसके जरिए हम लोग बेंचेस का फॉर्म फॉर्म करते करते जाते हैं और ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में, जिस जिस डायरेक्शन में हमारा ज़मीन है, तो इस मेथड को हम बोलते हैं BOX-CUT मेथड, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको अच्छी तरीके से BOX-CUT समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये जो हमने कंडीशन आपको बताई है ये इनक्रॉप की कंडीशन थी, ठीक है, इनक्रॉप की कंडीशन थी कि नीचे में अगर कोल है तो हम क्या करते हैं, BOX-CUT का फॉर्मेशन करते हैं, उसका मतलब कि बाउंड्री में करेंगे, मिड ऑफ द बाउंड्री में, और क्या करेंगे फिर हम उसके पास पहुंचने के लिए आ, हम बेंचेस का फॉर्म में बढ़ते जाएंगे आगे और अपना कोल को एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। अगर केस हमारी हाँ, केस हमारी अगर होती है आउटक्रॉप की केस होती है, तो आउटक्रॉप के केस में क्या करेंगे कि जहां पर हमारा आउटक्रॉप है वहीं पर हम क्या करते हैं, अपना जो BOX-CUT है उसका पोजीशन उसी के ऊपर ही कर देते हैं, ठीक है। अगर अगर हमारा क्या होता है कि आउटक्रॉप का कंडीशन होता है, जैसे कि ये जो हमारा सीम है यहाँ से दिख रहा है, विजिबल है, तो हम क्या करेंगे, जो BOX-CUT का जो हमारा पोजिशनिंग होता है वो यहीं पे कर देते हैं, ठीक है। यहीं से स्टार्ट करते हैं और जिस साइड में हमारी सीम जा रही है उस, उस, उस डायरेक्शन में हम फैलते जाते हैं, ठीक है, फैलते जाते हैं। That is, अब आपको दिख रहा होगा कि यहाँ से आपको दिख रहा होगा कि यही, यही वाला डायरेक्शन है तो यही, यही वाला डायरेक्शन में जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा कोई बात नहीं है। ये वाला जो सीम आपका है, जैसे कि ये जो आपका सीम है ये आपका ऐसे करके है, ठीक है, तो ये पूरा लेयर में ही फैला होगा। देखिए इधर का लेयर है, इधर में भी लेयर में फैला होगा, ठीक है, ऐसा भी होगा। ये वाला जैसे जैसे डीप में जाते जाएगी तो उसी, उसी तरीके से ये पूरा विड्थ वाइड, वाइड जोन है, ठीक है। तो ऊपर के लेयर इधर में भी फैला होगा कुल, तो हम उसे इस डायरेक्शन, इस डायरेक्शन, इस डायरेक्शन जहाँ से भी होगा हम लेते जाएंगे, ठीक है। तो <clears throat> ये हमारी होती है आउटक्रॉप की कंडीशन होती है, ठीक है, ये हमारी आउटक्रॉप की कंडीशन होती है। तो इसमें हम क्या करते हैं, BOX-CUT को उसी के ऊपर बैठा देते हैं, ठीक है। BOX-CUT को हम आउटक्रॉप के ऊपर बैठा देते हैं और अपनी वर्किंग को एज यूजुअल रखते हैं, बेंच बनाने, बनाते जाते हैं और अपने ओर को या कोल को एक्सट्रैक्ट आउट करते ही जाते हैं, ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा BOX-CUT को और हम समझते हैं, ठीक है, थोड़ा सा और हम समझते हैं इसे। जैसे एज फॉर एग्जांपल लीजिए कि ये यहाँ, यहाँ से हमारी आउटक्रॉप की सीम थी, ठीक है, आउटक्रॉप की सीम थी यहाँ से, यहाँ पे सरफेस है, ठीक है, आउटक्रॉप की सीम है यहाँ पे, तो आउटक्रॉप दिख गई। तो पहला ब्लॉक जिसने खरीदा, ठीक है, मान लीजिए सीम तो लंबी है, तो यहाँ तक का ब्लॉक ए, ए वाले ने खरीद लिया, ए ब्लॉक, ठीक है, A block, A B L O C K, A block खरीद लिया, तो उसे क्या मिला, आउटक्रॉप का सीम मिल गया, ठीक है। मान लीजिए आपने बी, बी, बी ब्लॉक को जब, जब आपने खरीदा तो आपको यहाँ तक का मिला बी, फिर एक, एक आदमी था सी, सी खरीदा, फिर डी, ठीक है, जहाँ तक सीम गया है वहाँ तक फिर अलग अलग माइंस को दिया गया, ठीक है। तो ए ब्लॉक को तो मिल गई यहाँ पे, इसने अपना BOX-CUT यहाँ पे, यहाँ पे कर लिया, ठीक है। फिर बी वाले के साथ प्रॉब्लम आ गई, इसे तो आउटक्रॉप वाली कंडीशन नहीं मिली, तो ये, ये फिर क्या करेगा, वही वाली कंडीशन बी सी डी जो भी है जहाँ तक भी ब्लॉक जाएगी, तो वो ये, वो क्या करेगा, वो जो कंडीशन जो हमने अभी यहाँ पर बताई है दोनों, दोनों पैरामीटर्स को देखेगा, मिड ऑफ द बाउंड्री और ओ बी अपॉन और या कोल जहाँ लेस होगा वहाँ से फिर अपने सुविधा अनुसार BOX-CUT का पोजिशनिंग करेगा और ओपन कास्ट माइंस को ओपन करेगा, ठीक है। आशा करता हूँ आपको BOX-CUT का अच्छा खासा फील आ गया होगा, ग्रिप आ गया होगा, हर तरीके से आपको, अ, बताने की कोशिश की गई। और अगर फिर भी कुछ अगर डाउट रहती है तो फिर, अ, नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे और अच्छी तरीके से हम सम-, अ, समझाने की पूरी तरीके से कोशिश की गई, आपको समझ में आई होगी।
चलिए क्वेश्चन ले लेते हैं इसके ऊपर, ठीक है, इसके ऊपर एक क्वेश्चन ले लेते हैं, देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन के थ्रू थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर आपका हो जाता है और अच्छा कंसेप्ट का देखते हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन रहा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the effective position of box cut for a deposit where ratio of OB by ore should be at least, ठीक है। इफेक्टिव पोजीशन बोल रहा है BOX-CUT का, ठीक है, effective position of box cut for a deposit, एक डिपॉजिट के लिए effective position of box cut कहाँ है, ठीक है, where ratio of OB by ore should be at least, ठीक है। तो ओबी बाय ओर अगर मिड ऑफ द बाउंड्री में होती है तो वो हमारा इफेक्टिव पोजीशन है, ठीक है, इफेक्टिव पोजीशन, क्योंकि वहां से हमें प्रॉपर स्पेसिंग मिल जाती है, जगह मिल जाता है, बेंच को हम स्टेचुटरी हिसाब से लेके हम चलते हैं और पूरा हमें जगह, जगह हमें मिलता है, अच्छी तरीके से बेंच का विड्थ वगैरह मेंटेन करते हुए हम चलते हैं। जिस तरह कि आपने वहाँ देखा था कि फर्स्ट में हमने एलुवियम को चलाया, ठीक है, फिर हमारी क्राउडिंग, अ, थोड़ी सी जैसे कि हमें महसूस हुआ कि क्राउडिंग अब नहीं होगी, बेंच एलुवियम आगे, आ, आगे हमारा बढ़ गया है, तो हमने क्या किया, उसके पीछे पीछे से स्टार्ट कर दिया सैंडस्टोन का बेंच। जैसे ही सैंडस्टोन का बढ़ गया आगे, उसके बाद हमने क्या किया, फिर सेल का बेंच को स्टार्ट किया। जैसे ही सेल का बेंच को स्टार्ट किया तो कोयला दिखने लगा था, फिर कोयला को भी ड्रिलिंग ब्लास्टिंग से आगे हम बढ़ाते गए, ठीक है। तो हमें प्रॉपर जगह हमें मिल जाती है बेंच बनाने के लिए, ठीक है। और कुछ लोग बोलेंगे कि, अ, क्यों नहीं सर हम राइज में ही कर देते हैं, तो राइज में अगर हम कर देंगे तो बाउंड्री, बाउंड्री यहाँ है और यहाँ पर मान लीजिए कि राइज है तो यहाँ से कर दिया तो चार गो अब हमारा स्ट्राटा, तो कहाँ हम बेंच हम बनाएंगे। इसीलिए मिड ऑफ द बाउंड्री को प्रीफर किया जाता है। मिड, मिड में अगर हम लेके हम चलते हैं तो हमें प्रॉपर स्पेसिंग मिलती है बेंच बनाने के लिए, ठीक है। तो ये वाली हमारी कंडीशन थी। तो आपको ये क्वेश्चन समझ में अच्छी तरीके से आया होगा। The effective position of box cut for a deposit कहाँ पे होता है effective position, where ratio of OB should be at least, ठीक है, ओबी बाय ओर का रेशियो कम होना चाहिए, तो वो, वो कौन सा पोजीशन है, वो है हमारा मिड ऑफ द बाउंड्री, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के थ्रू भी क्लियरिटी आ गई होगी आपको BOX-CUT के बारे में, अच्छी तरीके से चीज़ों को आपने सब कुछ ही देख लिया, विजुअलाइज कर लिया, ठीक है। चलिए इस क्लास को एंड करते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम क्वेश्चंस देखेंगे, इसके, इसके और भी, और, और भी कुछ क्वेश्चन होंगे तो वो हम देखेंगे, ठीक है।